भारत में सेमीकंडक्टर क्रांति की शुरुआत हो रही है। आज कई भारतीय और विदेशी कंपनियां या स्टार्टअप भारत की इस क्रांति का हिस्सा बन रही हैं। 21वीं सदी के भारत में हर किसी के लिए अवसरों की भरमार है और भारत कभी किसी को निराश नहीं करता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बातें सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पर फोकस्ड कार्यक्रम सेमिकॉन इंडिया 2023 के दौरान कही। ऐसे में चलिए जानते हैं कि सेमीकंडक्टर आखिर क्या है। नमस्कार, मैं हूं प्रेरणा और आप देख रहे हैं ottindia। आज के समय में कई इंडस्ट्रीज के लिए सेमीकंडक्टर बेहद ज़रूरी हो गए हैं, चाहे सड़क पर दौड़ती गाड़ियां हों या अंतरिक्ष में जाते हुए रॉकेट, घर में लगी टीवी हो या ऑफिस के काम का कंप्यूटर, हर जगह सेमीकंडक्टर का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रहा है। यहाँ तक कि वॉशिंग मशीन और एसी जैसे घरेलू उपकरणों में भी सेमीकंडक्टर की ज़रूरत होती है। अभी भारत इस मामले में लगभग पूरी तरह आयात पर निर्भर है। यही कारण है कि केंद्र सरकार सेमीकंडक्टर के मामले में देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास कर रही है। आपको बता दें कि वाहन उद्योग संगठन सियाम ने 9 दिसंबर 2021 को कहा था कि सेमीकंडक्टर यानी चिप की कमी के चलते देश में यात्री वाहनों की थोक बिक्री में नवंबर में 19% की गिरावट आई। सियाम ने बताया कि सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज की वजह से गाड़ियों की मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाई पर बुरा असर पड़ा है। चिप की कमी के कारण ही नवंबर में यात्री वाहनों यानी पीवी की थोक बिक्री दो लाख पंद्रह हजार छह सौ छब्बीस इकाई रही, जो नवंबर 2020 की दो लाख चौंसठ हजार आठ सौ अट्ठानवे इकाई से 19% कम है। चलिए जानते हैं कि गाड़ियों में इस्तेमाल होने वाला सेमीकंडक्टर क्या है। इस समय बन रही लगभग सभी गाड़ियां चिप या सेमीकंडक्टर की मदद से ही सड़कों पर चल रही है। एक गाड़ी में आपको जितने फंक्शन मिलते हैं या उसके जितने पार्ट्स हैं वो सभी इन चिप की बदौलत ही कंट्रोल किए जाते हैं। सेमीकंडक्टर की अहमियत को इस बात से भी समझा जा सकता है कि अगर आपकी गाड़ी में ये ना हो तो आपको किसी भी तरह के आधुनिक फीचर्स नहीं मिल पाएंगे। पहले की गाड़ियों में चिप का इस्तेमाल लगभग ना के बराबर होता था, जिसकी वजह से ही पहले की गाड़ियों में कोई खास फीचर्स या फंक्शन नहीं हुआ करते थे। आज के ज़माने में शायद ही कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होगा जिसमें सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल ना होता हो। इस लिहाज से सेमीकंडक्टर रोज़मर्रा की ज़िंदगी का अहम हिस्सा बन गया है। इसकी अहमियत जाननी हो तो सोच कर देखें कि दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ना हो तो क्या होगा। ये चिप ही है जिसने ना सिर्फ आज के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को बदल कर रख दिया, बल्कि हमारे जीवन को भी काफ़ी आसान बना दिया। यही वजह है कि इसी चिप की शॉर्टेज की वजह से गाड़ियों की मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो पा रही थी, जिसके ऑटोमोबाइल सेक्टर को भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। सेमिकॉन इंडिया 2023 का आयोजन देश में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने कहा कि इस आयोजन के जरिए इंडस्ट्री, एक्सपर्ट और पॉलिसी मेकर्स के रिश्ते बेहतर हो रहे हैं। उन्होंने बताया कि वैश्विक विनिर्माण में भारत की हिस्सेदारी तेजी से बढ़ी है। अब भारत सबसे बेहतर गुणवत्ता वाले मोबाइल फोन बना रहा है और पूरी दुनिया को उनका निर्यात कर रहा है। देश में गरीबी को तेजी से दूर किया जा रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि भारत की आकांक्षाओं और चौथी औद्योगिक क्रांति का आपस में संबंध है। इस वीडियो को सुनकर आप क्या कुछ सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें ओटीटी इंडिया।